Hello everyone, welcome back in my channel Tasty Kitchen. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही नए तरीके से gajar ka halwa। और gajar ka halwa तो सभी को बहुत पसंद होता है। आज जो gajar ka halwa हम बनाने जा रहे हैं उसे हम बिना मावे के बनाएंगे, बिना कंडेंस Milk के बनाएंगे। आप देखना इन सब के बिना ही बहुत ही डिलीशियस सा gajar ka halwa बन के तैयार होगा, क्योंकि ये सभी चीज़ें हमेशा अवेलेबल नहीं होती। तो फिर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, आपको मेरा ये नया तरीका बहुत ही पसंद आएगा। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। Gajar ka halwa बनाने के लिए हम सबसे पहले कढ़ाई को गर्म करेंगे। इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच के करीब घी और घी को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं। अब आप देख सकते हैं घी हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे गाजर। इसे मैंने पहले से ही अच्छे से वॉश करके घिस के रख लिया था। मैंने ये एक किलो गाजर ली है। देखिए मैंने सारी गाजर डाल दी है और अब इसे हम घी में भूनेंगे सात से आठ मिनट तक। देखिए अभी ये कढ़ाई पूरी भरी हुई है, लेकिन जैसे जैसे इसका मॉइस्चर ख़त्म होगा वैसे ही ये रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा। गाजर को हम इस तरह से थोड़ी थोड़ी देर पर मिक्स करते रहेंगे और गैस का फ्लेम लो रखें। अब इसे हम ढक के पकाएंगे सात से आठ मिनट के लिए। मुझे इसे पकाते हुए अभी लगभग तीन मिनट हुए हैं। इसे फिर से मिक्स कर लेते हैं। इसी तरह से बीच-बीच में इसे चलाते रहें। आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज होना शुरू हो गया है। गाजर के हलवे में पहले पहले घी डालना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि घी डालने से इसकी शाइनिंग बनी रहती है। तो फिर आप घी ज़रूर डालें। अब इसे हम फिर से ढक देते हैं। गाजर को हमें ढक के पकाते हुए आठ मिनट हो गए हैं। देखिए गाजर ने अपना पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक बड़ा गिलास दूध। आप कोई भी दूध ले सकते हैं, चाहे वो फ्रेश हो या बॉईल किया हुआ हो पहले से, तो आप उसे भी ले सकते हैं। इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। अब हम गाजर को बिना ढके हाई फ्लेम पे पकाएंगे बीस से पच्चीस मिनट तक, क्योंकि गाजर में काफ़ी मॉइस्चर होता है तो उसे सूखने में काफ़ी टाइम लगेगा। हम इस तरह से बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। आज मैं आपको जो तरीका बता रही हूँ ना gajar ka halwa बनाने का, ये बहुत ही आसान तरीका है और इसे हम बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बना रहे हैं और ये खाने में उतना ही टेस्टी रहेगा। आपका जब कभी भी gajar ka halwa बनाने का मन करेगा तो आप इसे बना सकेंगे बहुत ही आसानी से, वो भी बिना किसी झंझट के। मुझे अभी लगभग बीस मिनट हुए हैं इसे हाई फ्लेम पे पकाते हुए और देखिए गाजर का मॉइस्चर पहले से काफ़ी रिड्यूस हो गया है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे हाफ कप चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। मैं इसमें ज़्यादा चीनी इसलिए ऐड नहीं कर रही क्योंकि गाजर पहले से ही काफ़ी मीठी होती है। अब देखिए हमने इसमें चीनी ऐड की है तो चीनी भी अपना पानी छोड़ेगी। तो अभी गाजर को पकने में थोड़ा टाइम तो लगेगा ही। इसी तरह से हम गाजर को दस से पंद्रह मिनट और पकाएंगे। गाजर के हलवे को बहुत ही तरीक़ों से बनाया जाता है। इसे मावे से बनाया जाता है, इसे कंडेंस Milk से बनाया जाता है, लेकिन आज हम बहुत ही सिंपल तरीके से बना रहे हैं। अगर आप मावे से gajar ka halwa बनाना चाहते हैं तो उसकी वीडियो मैंने पहले ही शेयर की हुई है, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उसे वहां से चेक कर सकते हैं।
और अब आप देख सकते हैं गाजर पहले से काफ़ी रिड्यूस हो गई है। पहले ये पूरी कढ़ाई भरी हुई थी, लेकिन अब ये आधी हो गई है। और देखिए इसमें जितना भी मॉइस्चर था वो सब ख़त्म हो गया है। हमारा gajar ka halwa ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे Dry Fruits. मिक्स कर लेते हैं इसे भी। Dry Fruits में मैं इसमें ले रही हूँ काजू और बादाम। आप अपनी पसंद के कोई भी Dry Fruits ले सकते हैं। अब इसे हम पाँच मिनट और पकाएंगे लो फ्लेम पर। अब लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर। मिक्स कर लेते हैं इसे भी। मैंने पाँच छः इलायची को कूट के लिया है। इस तरह से फ्रेश इलायची को कूट के डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और खुशबू तो आती ही है। हमारा gajar ka halwa बन के रेडी हो गया है और आप देख सकते हैं इसका कितना बढ़िया टेक्सचर आया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो फिर चलिए फटाफट से चलते हैं सर्व करने। आप देख सकते हैं हमारा gajar ka halwa बन के तैयार है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। और आपने देखा भी कि हमने इसे कितनी कम चीज़ों से बनाया है। हमने इसमें कुछ ऐसा यूज़ नहीं किया जो ईज़िली अवेलेबल ना हो। बस ये दूध चीनी से बना हुआ gajar ka halwa है, लेकिन खाने में ये बहुत टेस्टी है। तो आप इस तरीके से gajar ka halwa ज़रूर बनाएं, आपको ये तरीका बहुत ही पसंद आएगा। तो मुझे कमेंट करके बताएं आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी। मेरी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें ताकि आपको हमारे हर न्यू रेसिपी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथ में मुझे कमेंट करके ये भी बताएं कि मैं आपके लिए अगली कौन सी न्यू रेसिपी लेकर आऊँ।